सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की जाने वाली CTET दिसंबर 2022 की परीक्षा पर एक बार फिर से ग्रहण लग सकता है। परीक्षा में देरी होने के क्या कारण हो सकते हैं, क्योंकि मामला अब माननीय कोर्ट में पहुँच चुका है CTET 2022 से संबंधित। क्या है पूरा मामला, इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जरूर जुड़े रहेगा। और साथ ही साथ कब तक परीक्षा हो सकती है, कब से परीक्षा प्रारंभ होगी, इसके बारे में भी एक अनुमान लगाने की कोशिश करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आपके मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि CTET के किस मामले को लेकर के अभ्यर्थी माननीय कोर्ट का दरवाजा खटखटाए हैं। तो जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के द्वारा बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए एलिजिबल नहीं माना गया था और अभी मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है। केवीएस की जो वैकेंसी आई है उसमें स्पष्ट शब्दों में बीएड अभ्यर्थियों के बारे में लिखा गया है कि ऐसे अभ्यर्थी आवेदन तो कर सकते हैं, परीक्षा में भी सम्मिलित होंगे, लेकिन उनका जो अभ्यर्थन है वो माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अधीन किया गया है, यानी कि अगर भविष्य में उनके कुछ अगेंस्ट में फैसला आता है तो उनको बाहर भी किया जा सकता है। लेकिन सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की जाने वाली CTET दिसंबर 2022 के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन में सीबीएसई बोर्ड ने इस प्रकार का कोई भी पॉइंट मेंशन नहीं किया था। इसी को लेकर के अभ्यर्थियों ने माननीय कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है और माननीय कोर्ट से ये गुहार लगाई है कि सीबीएसई बोर्ड को ये निर्देश दे कि बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक स्तर के पात्रता परीक्षा यानी पेपर वन के लिए एडमिट कार्ड जारी ना किया जाए। ये पिटीशन को फाइल किया है श्री प्रतीक मिश्रा जी के द्वारा। उन्होंने ही उत्तर प्रदेश में जो यूपी टेट के संदर्भ में जो बीएड अभ्यर्थियों की एलिजिबिलिटी थी उसको भी चैलेंज किया गया था और उन्हीं के सुनवाई के दौरान माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बीएड अभ्यर्थियों के रिजल्ट वितरण पर पूरी तरीके से रोक लगा दिया और उनके रिजल्ट पर स्टे दे दिया है बीएड अभ्यर्थियों के प्राथमिक स्तर के यूपी टेट यानी उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा के संदर्भ में। और अब इनके द्वारा माननीय कोर्ट में सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की जाने वाली CTET दिसंबर 2022 के बीएड अभ्यर्थियों की एलिजिबिलिटी को चैलेंज किया गया है और कोर्ट से ये गुहार लगाई गई है कि माननीय जोधपुर हाईकोर्ट का फैसला जो कि अभी तक एग्जिस्टेंस में है, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक उस पर रोक नहीं लगाई है, यानी वो फैसला अभी भी प्रभावी है और जब प्रभावी है तो उस कंडीशन में बीएड अभ्यर्थियों को कैसे मौका दिया जा रहा है, उनका ये तर्क है, उनके वकीलों के द्वारा ये तर्क रखा गया है। अब इस केस की जो अगली सुनवाई होने वाली है वो दिनांक 6 दिसंबर 2022 को होने वाली है और उसके लगभग एक हफ्ते बाद 14 दिसंबर 2022 को माननीय सुप्रीम कोर्ट में बहुप्रतीक्षित बीएड वर्सेज बीटीसी मामले की सुनवाई होना प्रस्तावित है। तो देखिए, ये जो मामला है सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित होने वाली CTET की परीक्षा में, वो पूरा जो फैसला होगा वो माननीय सुप्रीम कोर्ट के उस अधीन के फैसले के अधीन किया जा सकता है। तो इन केस माननीय कोर्ट ये भी कह सकती है कि 14 दिसंबर को जब केस की अंतरिम रूप से सुनवाई हो जाएगी उसके बाद ही इस केस में कोई अंतरिम रूप से फैसला दिया जा सकता है। और चूंकि इसमें प्रे किया गया है कि उनका एडमिट कार्ड ना जारी किया जाए, तो ऐसा तो पॉसिबल होगा नहीं कि केवल डीएलएड वालों का एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाए और बीएड वालों का ना जारी किया जाए। इस वजह से सीबीएसई बोर्ड थोड़ा सा डिले कर सकती है परीक्षा में, क्योंकि छह तारीख को इसकी अगली सुनवाई होना प्रस्तावित है सीबीएसई बोर्ड के द्वारा CTET की परीक्षा को लेकर के एडमिट कार्ड को लेकर के छह दिसंबर को, ध्यान से समझिएगा, और चौदह दिसंबर को माननीय सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है। तो अगर परीक्षा मिड दिसंबर से होना होता तो कम से कम 10 दिन पहले सीबीएसई बोर्ड, एक हफ्ते पहले कम से कम सीबीएसई बोर्ड एडमिट कार्ड जारी करती है और दो दिन पहले आपको एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में बताती है। तो एक हफ्ते पहले जारी करने का मतलब अगर 15 तारीख से भी परीक्षा हो रही होती मिड से, तो आप मान करके चलिए कि आठ तारीख तक आठ तारीख तक एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाता। लेकिन अब पॉसिबल होता नहीं दिख रहा है, क्योंकि 6 दिसंबर को तो सुनवाई ही है और उसके बाद से 14 दिसंबर को माननीय सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है। तो ये सब कुछ अगर फैसला नहीं आ पाता है इतने कम समय में तो निश्चित तौर पर परीक्षा डिले होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। और दूसरा कंडीशन ये बन सकता है कि जो सीबीएसई बोर्ड है उनके वकील के द्वारा माननीय कोर्ट में ये दलील दी जा सकती है कि आप एडमिट जारी करने का मौका दीजिए, सभी अभ्यर्थियों को परीक्षा में सम्मिलित होने का मौका दीजिए और माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अधीन सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की जाने वाली इस CTET दिसंबर 2022 की परीक्षा को कर दीजिए। यानी कि अगर बीएड के संबंध में भविष्य में कुछ फैसला आता है निगेटिव में, अगेंस्ट में, तो फिर इनके रिजल्ट पर स्टे दे दिया जाएगा, इनका रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा। और अगर कोई उनके फेवर अगेंस्ट में फैसला नहीं आता है, यानी फेवर में फैसला आता है, तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, जो अभ्यर्थी सम्मिलित होंगे सबका रिजल्ट जारी हो जाएगा। तो ये दो कंडीशन हो सकते हैं। पहला कंडीशन कि सबको शामिल कराने के लिए सीबीएसई बोर्ड पैरवी कर सकती है और रिजल्ट को माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अधीन करने के लिए पैरवी कर सकती है। और दूसरा कंडीशन ये हो सकता है कि अगर माननीय सुप्रीम माननीय कोर्ट इसके लिए तैयार नहीं होती है, फिर परीक्षा में थोड़ा सा विलंब देखने को मिल सकता है। आप लोग का क्या विचार है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।